बिग बॉस के घर में सोनाली और Rubina Dilaik की बहुत बड़ी लड़ाई हुई है। बिग बॉस 14 की ये अभी तक की सबसे बड़ी लड़ाई कही जा सकती है। यहाँ तक कि दोनों के बीच हाथापाई की भी नौबत आ गई थी। कैसे शुरू हुई ये लड़ाई, क्यों हुआ बिग बॉस के घर के अंदर इतना बड़ा धमाका, हम आपको TV dhamaka पर बताने जा रहे हैं। लड़ाई शुरू हुई किचन एरिया से। वहां पर बातचीत चल रही थी कैप्टनसी टास्क को लेकर। वहीं अचानक बात निकली कि Sonali phogat के कैप्टनसी टास्क के दौरान जो स्टैंड आया था उस पर उनकी तस्वीर लगी थी, उसको किसने फाड़ा और पैरों के नीचे कुचला है। अर्शी ने हंसी मजाक में रुबीना की ओर इशारा किया। Sonali phogat ने बिना नाम लिए एक ऐसी गाली दी जो बिग बॉस के घर में आज तक इस्तेमाल नहीं हुई। उन्होंने हराम डैश बोला। जी हाँ, रुबीना ये गाली सुनकर तिलमिला गई, जिसके बाद वो सोनाली से लड़ने लगी। उसने अपनी खाने की प्लेट भी पटक दी, लेकिन दोनों की लड़ाई नहीं थमी और सोनाली रुबीना के खानदान पर गई तो रुबीना ने भी सोनाली की बेटी को हरा डैश बोल दिया। जी हाँ, आप समझ ही गए होंगे कि हम क्या बताना चाह रहे हैं कि दोनों ने कौन सी गाली का इस्तेमाल किया। हालांकि इसके बाद जब निक्की ने रुबीना का साथ दिया तो Sonali phogat ने निक्की, रुबीना और AbhinavShukla तीनों को धमकी दी कि तुम लोग बाहर आओ, मेरे आदमी जो है तुम्हें बाहर सबक सिखाएंगे। ऐसे में इन दोनों का एक दूसरे के खानदान पर जाना और गाली देना कितना सही है, आपको क्या लगता है? क्या बिग बॉस इस पर एक्शन लेंगे जो Sonali phogat ने धमकी दी है? वहीं सोनाली बार बार ये कह रही थी कि मैंने नाम लेकर किसी को गाली नहीं दी, लेकिन रुबीना जो है मेरी बेटी तक गई है और उसने मेरी बेटी को गाली दी है। रुबीना का कहना था कि मैं इन्हें समझाना चाहती थी कि अगर आप किसी के खानदान को गाली दोगे तो फिर अगर कोई आपकी बेटी को देगा तो आपको कैसा महसूस होगा। पर जो भी हो, दोनों ने ही एक दूसरे को गालियां दी हैं। अब बिग बॉस ये तय करेंगे कि आखिर गलती किसकी थी। आपको क्या लगता है, कमेंट जरूर कीजिएगा।